नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल and good afternoon to all of you. जो भी लोग मैं सुन रहे हैं, मेरा नाम उत्कर्ष सिंह है और मैं हूँ Target Semester से। हम बेसिकली ba 1st semester की MCQ सीरीज लेकर आए थे, ठीक है। पार्ट वन हो चुका है, ये उसका पार्ट टू लेक्चर है। क्वेश्चन नंबर वन से लेके क्वेश्चन नंबर फोर्टी तक हम क्या करेंगे, इसमें डिस्कस करने का काम करेंगे आपसे, ठीक है। चलो पहला क्वेश्चन देखो, टाइम ज़्यादा वेस्ट नहीं करेंगे, जल्दी जल्दी से करेंगे। और आपको और क्वेश्चन चाहिए तो हमारा जल्दी से जल्दी क्या करिए, सारथी बैच हमारा आप ज्वाइन कर लीजिए, उसमें आपको क्या मिलेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। हमारे सारथी बैच में आपको बहुत ज़्यादा MCQ'S मिलेंगे, लगभग लगभग आपके, अगर आप हमारा सारथी बैच ज्वाइन करते हैं तो मैं गारंटी दे सकता हूँ कि आपके लगभग लगभग हंड्रेड में से एट्टी प्लस या नाइन्टी प्लस क्वेश्चन क्या होंगे, सही होंगे। तो आपकी जो परसेंटेज सेमेस्टर एग्जाम बनेगी वो बहुत ज़्यादा अच्छी बनेगी। क्या होगी, बहुत ज़्यादा अच्छी बनेगी। चलो स्टार्ट करते हैं स्टार्टिंग से, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे ज़्यादा। निम्न में से सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र है, क्या सबसे प्राचीन है? सितार, वीणा, सरोद या तबला। सबसे प्राचीन क्या होता है? सबसे प्राचीन है वीणा, ठीक है। अच्छा, कौन सा ऐसा रूलर था, कौन सा ऐसा किंग था एंशिएंट हिस्ट्री का जो बहुत अच्छा वीणा वादक था, आप बता सकते हैं मुझे? नहीं, कोई बात नहीं। समुद्रगुप्त, क्या होगा? समुद्रगुप्त होगा, ठीक है। अगर सितार वादक बहुत अच्छा किसी से अगर आपसे कोई पूछ ले तो क्या हो जाएगा? उदयन हो जाएगा। राजा उदयन थे बहुत अच्छे सितार वादक, ठीक है। चलो, दिलवारा मंदिर अवस्थित है। दिलवारा एक जैन टेम्पल है, कहाँ पर है ये? तो दिलवारा जो जैन टेम्पल है वो माउंट आबू राजस्थान में है, ठीक है, माउंट आबू राजस्थान में। चलो तीसरे नंबर पे पढ़ते हैं, सूर्य मंदिर स्थित है। सूर्य मंदिर कहाँ पे है? सूर्य मंदिर स्थित है कोणार्क में। कहाँ पे है बच्चों? कोणार्क। कोणार्क कहाँ है आप जानते हैं, कोणार्क उड़ीसा में है, ठीक है। सूर्य मंदिर स्थित है कोणार्क में, इसी को ब्लैक पगोडा कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसी को? ब्लैक पगोडा, ठीक है। पकौड़ा मत लिख लेना, पगोड़ा लिखा है उसमें, ठीक है, पकौड़ा नहीं। <laughs> पाल वंश का संस्थापक कौन है? क्वेश्चन क्या पूछा गया है, पाल वंश का संस्थापक कौन है? सभी जानते हैं पाल वंश का संस्थापक कौन है, गोपाल है। कौन है? गोपाल, ठीक है। चलो, खजुराहो मंदिर का निर्माण किया गया। खजुराहो मंदिर का निर्माण किसने किया? तो खजुराहो मंदिर का निर्माण किया है चंडेलों ने। किसने किया है? चंडेलों ने। बहुत फेमस शासक हुआ करते थे चंडेल। ये क्वेश्चन हंड्रेड एंड वन परसेंट फिर से आएगा, लिख लीजिए चाहे कर तो कहीं पे। विक्रमशिला विश्वविद्यालय इनमें से आज किस राज्य में अवस्थित है? क्या पूछा है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय कहाँ पर है? तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय है बिहार में, ठीक है।
चलो आगे बढ़े। किस पाल वंश के शासक ने नया संवत चलाया? निम्नलिखित में से किसे एक नया संवत चलाने का यश प्राप्त है? पाल वंश के शासकों का नाम दिया हुआ है इसमें, तो आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा लक्ष्मण सेन। आंसर क्या होगा इसका? लक्ष्मण सेन होगा, ठीक है। चलो आगे बढ़े। हमीर महाकाव्य के अनुसार चौहान कौन थे? हमीर महाकाव्य किसने लिखी है? जयानक भट्ट ने लिखी है। हमीर महाकाव्य के अनुसार चौहान कौन थे? तो चौहान थे सूर्यवंशी। कौन थे? सूर्यवंशी, ठीक है। जैसे अगर आप बात करें क्षत्रिय में, तो क्षत्रिय में राजपूत में कई क्लान्स होती है। सूर्यवंशी होते हैं, चंद्रवंशी होते हैं, अग्निवंशी होते हैं, ठीक है, और ऋषिवंशी होते हैं। बेसिकली चार होते हैं। चलो, अब्बू रहमान अल बरूनी भारत में कब आया? तो अब्बू रहमान अल बरूनी 1817 में आया था, 1017 एडी में भारत आया था। तो इसके हिसाब से 11वीं शताब्दी होगा। क्या होगा? 11वीं शताब्दी, ठीक है। 1017 एडी में आया था भारत। चलो, मोहम्मद गोरी के किस दास ने बंगाल और बिहार पर विजय प्राप्त की? तो उसका क्या नाम था? उसका नाम था कुतुबुद्दीन बख्तियार खिलजी। क्या नाम था? कुतुबुद्दीन बख्तियार खिलजी। नालंदा और विक्रमशिला यूनिवर्सिटी को इसी ने जलाया था। कौन था वो? कुतुबुद्दीन बख्तियार खिलजी, ठीक है। कुछ समय पहले तक उसके नाम पे स्टेशन भी था बिहार में, अब शायद उसका नाम चेंज कर दिया गया। गुज्जर प्रतिहार वंश की स्थापना किसने की? सभी जानते हैं गुज्जर प्रतिहार वंश की स्थापना किसने की? नागभट्ट प्रथम ने की। किसने की? नागभट्ट प्रथम ने की, ठीक है। कौन सा राज रा, कौन सा कर कौन सा कर राजा से उपहार स्वरूप प्राप्त होता था? तो कौन सा प्राप्त होता था? उसको कहते थे बलि। क्या कहा जाता था उसको? बलि कहा जाता था। चलो आगे बढ़े। भारतीय सम, सामंतवाद की जो पुस्तक है उसकी रचना किसने की है? तो उसकी रचना की है आर एस शर्मा ने। किसने की है? आर एस शर्मा ने। बहुत फेमस इंसान है आर एस शर्मा की एंशिएंट हिस्ट्री अगर आपने बुक पढ़ी होगी, बहुत फेमस बुक है एंशिएंट हिस्ट्री की आर एस शर्मा की, यूपीएससी में एक किताब लगती है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह। ब्राह्मणों को दान में दिए जाने वाले गांव को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? जो ब्राह्मणों को दान देने वाले गांव होते हैं, अग्रहार, ब्रह्मोदय, शासन या उक्त सभी। तो ये इसका आंसर क्या होगा? उपयुक्त सभी होगा। क्या होगा? उपयुक्त सभी। ये दोनों सही होगा, ऊपर ए और बी, तो उपयुक्त सभी इसका आंसर होगा, ऑल ऑफ द अबव. चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। हिंदुओं में कौन सा वृक्ष पवित्र माना जाता है? क्या है क्वेश्चन? हिंदुओं में कौन सा वृक्ष पवित्र माना जाता है? तो कौन सा माना जाता है पवित्र? पीपल माना जाता है, ठीक है।
आंवला नहीं होगा, वटवृक्ष नहीं होगा, कौन सा होगा? पीपल होगा। चलो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है? भोज प्रबंध का लेखक कौन है? क्या पूछा गया है? भोज प्रबंध का लेखक कौन है? तो भोज प्रबंध का लेखक है बल्लाल देव। कौन है? बल्लाल देव। बस बल्लाल लिखा है, पूरा नाम बल्लाल देव है। चलो आगे बढ़े। सोलंकी वंश का अंतिम शासक कौन था? सोलंकी वंश कहाँ रूल करता था? आपने पढ़ा होगा, ठीक है, you know ये गुजरात में रूल करने का काम करते थे। तो इसका आखिरी शासक था, इसका नाम था त्रिलोचन पाल, 1240 से लेकर 1244 तक रहा। तो आंसर क्या होगा? इनमें से कोई नहीं। आंसर क्या होगा? इनमें से कोई नहीं। अगर आपसे पूछ लिया जाए तो त्रिलोचन, त्रिलोचन पाल, त्रिलोचन पाल होगा, ठीक है। चलो, तराइन का द्वितीय युद्ध कब लड़ा गया जिसमें पृथ्वीराज चौहान की हार हो गई? तो 1192 एडी में लड़ा गया। प्रथम युद्ध 1191, तृतीय युद्ध सॉरी द्वितीय युद्ध कब लड़ा गया? 1192 में लड़ा गया। चलो आगे बढ़े। हाँ, महमूद गजनी ने सोमनाथ पर कब आक्रमण किया? तो महमूद गजनी ने सोमनाथ पे 1025 एडी में अटैक किया था। इसको 1026 एडी भी लिखा हो तो भी गलत नहीं है, वो भी सही ऑप्शन होगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? चंद बरदाई किसकी दरबारी कवि था? चंद बरदाई किसका दरबारी कवि था? सभी जानते हैं किसका था, पृथ्वीराज चौहान का था, ठीक है। वो लास्ट में मोहम्मद घोरी को जब मारने जाता है तो वो वाला कहावत तो सबने सुना होगा ना, जो चंद बरदाई एक मुहावरा बोलता है, चार बास चौबीस गज अंगुलस प्रमाण, ता ऊपर सुल्तान है मत चूको चौहान, ठीक है। चलो, हमीर महाकाव्य में चौहानों को बताया गया है। क्वेश्चन फिर से रिपीट किया है, चौहानों को क्या बताया गया है? सूर्यवंशी बताया गया है। चलो, महानतम प्रतिहार राजा था, सबसे महान प्रतिहार राजा कौन था? तो वो आपने सुना होगा मिहिर भोज। कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली वाली कहावत सबने सुनी होगी, ठीक है। निम्नलिखित में से क्वेश्चन पढ़िएगा, निम्नलिखित में से कौन विक्रमशिला विश्वविद्यालय के संस्थापक हैं? तो कौन है भाई? सब जानते हैं, धर्मपाल है, ठीक है। अगर आपसे यहाँ पे विक्रमशिला चेंज करके नालंदा पूछ ले नालंदा यूनिवर्सिटी की स्थापना किसने की है? सभी जानते हैं नालंदा यूनिवर्सिटी की स्थापना की है कुमार गुप्त ने। तो ये दो क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगर विक्रमशिला ना पूछेगा तो कौन पूछेगा? नालंदा यूनिवर्सिटी पूछेगा। आंसर क्या होगा? कुमार गुप्त होगा। धर्मपाल आप जानते हैं पाल डायनेस्टी का शासक था जो कि बंगाल का रूलर हुआ करता था, ठीक है। चलो अब दो क्वेश्चन तो लिख लो, ये हंड्रेड एंड वन परसेंट एग्जाम में आने वाला है, हंड्रेड एंड वन परसेंट आने वाला, नहीं आएगा तो मैं नाम चेंज कर देना। क्या क्वेश्चन है सुनो, महोदया किसका पुराना नाम है? महोदया किसका पुराना नाम है? तो किसका पुराना नाम महोदया है? कन्नौज का पुराना नाम क्या है? महोदया है, ठीक है। चलो उसी तरीके से एक और नाम पूछा गया है, पूछा गया है जीजा भुक्ति प्राचीन नाम है। जीजा भुक्ति किसका प्राचीन नाम है? तो जीजा भुक्ति प्राचीन नाम है किसका? बुंदेलखंड रीजन का। कौन से रीजन का बच्चों? बुंदेलखंड रीजन का, ठीक है। चलो ये दो हंड्रेड वन परसेंट क्वेश्चन आने वाला है, फिर से आने वाला है, ध्यान दीजिएगा, जरूर आएगा, वन हंड्रेड परसेंट आएगा, नहीं आएगा तो मेरा नाम चेंज कर देना, ठीक है। हम ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आपको बताएंगे कि अगर वो क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आए तो आप हमारे चैनल को अनसब्सक्राइब कर सकते हैं, मैं इसकी भी गारंटी लेके देता हूं, ठीक है। अनसब्सक्राइब कर दीजिएगा हमारा चैनल अगर मेरे बताए हुए क्वेश्चन नहीं आए, लेकिन ऐसा होगा नहीं कभी भी, ठीक है। अब देखिए हमारे कितने ज़्यादा फॉलोअर्स हैं, हमने इतनी रिस्पेक्ट बनाई है इतने सालों में। चलो आगे बढ़ते हैं। पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान कौन था? तो पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान कौन था? नाम क्या था? अबू रहमान अल बरूनी था। कहाँ से आया था? गजनी से आया था। किसके साथ आया था? महमूद ऑफ गजनी के साथ आया था। इसने किताब लिखी, बहुत फेमस हो गई, अमर हो गई, किताबुल हिंद कहा जाता है उसको। क्या कहा जाता है? किताबुल हिंद कहा जाता है। इसी को, इसी किताब को तहकीक हिंद भी कहा जाता है, ठीक है। इसी किताब को बोलते हैं mirror of eleventh century, mirror of eleventh century, ग्यारहवीं शताब्दी का दर्पण कहा जाता है इसकी किताब को। क्या कहा जाता है? ग्यारहवीं शताब्दी का दर्पण कहा जाता है, ठीक है। यहां तक देख लिए सारी चीजें। चलो, पृथ्वीराज विजय किसने लिखी है? पृथ्वीराज विजय किसने लिखी है? नया क्वेश्चन है। तो पृथ्वीराज विजय किसने लिखी है सभी जानते हैं, मैं पहले बहुत बार पढ़ा चुका हूं। पृथ्वीराज विजय लिखी है जयानक भट्ट ने। किसने लिखी है? जयानक भट्ट ने लिखी है।
पृथ्वीराज विजय किसने लिखी है? जयानक भट्ट ने लिखी है, ठीक है। चलो, निम्नलिखित में से कौन पृथ्वीराज चौहान के रूप में प्रसिद्ध है? तो पृथ्वीराज चौहान को पृथ्वीराज थ्री कहा जाता था। क्या कहा जाता था? पृथ्वीराज थ्री कहा जाता था। तो पृथ्वीराज तृतीय कहा जाता था या पृथ्वीराज थ्री कहा जाता था, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन पृथ्वीराज चौहान के रूप में प्रसिद्ध है? चलो चलो, इन्हीं को एक और नाम से भी जाना जाता है, इनको कहा जाता है last son of Indian glory, the last son of Indian glory, Bharat का आखिरी सूर्य भी कहा जाता है। किसको? पृथ्वीराज चौहान को कहा जाता है। तो इनसे जो क्वेश्चन बन सकता है, एक तो ये वाला बन सकता है पृथ्वीराज तृतीय वाला, और एक तो ये बन सकता है कि भारत का आखिरी सूर्य किसको कहा जाता है। बी एन लूनिया ने कहा इनको, किसने को कहा जाता है? पृथ्वीराज चौहान को कहा जाता है, ठीक है। चलो, मोहम्मद बिन कासिम था। भाई मोहम्मद बिन कासिम कौन था जानते हो? एक अरब अटैकर था जिसने भारत पे अटैक किया, ठीक है। अरबी आक्रमणकारी था। कहाँ से था? राजा दहिर, वहां का जो शासक था सिंध का, उसका नाम था राजा दहिर। तो सिंध के शासक राजा दहिर के ऊपर अटैक किया था, 712 में अटैक किया हुआ था। किसने भेजा था? तो इराक के किंग थे, इनका नाम था अल हजाज, उन्होंने भेजा था, ठीक है। और वहां के उस समय के जो खलीफा हुआ करते थे इस्लामी जगत के, उनका नाम था अल वालिद, कैलिफ अल वालिद नाम था, उन्होंने भेजा था। उन दो लोगों ने मिलकर किसको भेजा था? मोहम्मद बिन कासिम को भेजा था। ये भारत पर अरब द्वारा पहला सक्सेसफुल अटैक है। इससे पहले भी अटैक हुआ, उबैदुल्ला ने किया अटैक, ठीक है, लेकिन वो जो अटैक था वो सक्सेसफुल नहीं था। ये पहला क्या है? सक्सेसफुल अटैक है। इसमें राजा दाहिर की क्या हो जाती है? हार हो जाती है, ठीक है। राजा दाहिर की क्या राजधानी थी आपको पता हो तो? तो राजा दाहिर की राजधानी थी वैहिंद या उदयभांडपुर, ठीक है। अगर ये क्वेश्चन बने राजा दाहिर की राजधानी क्या थी, तो वैहिंद या क्या थी? उदयभांडपुर थी, ठीक है। देखो एक फैक्चुअल डाटा में, मैं बहुत साल से फैक्चुअल डाटा पढ़ा रहा हूँ, बहुत साल में लंबा समय हो गया फैक्चुअल डाटा पढ़ाते हुए, क्वेश्चंस को पढ़ाते हुए। तो जो भी चीज़ मैं बताया करूँ उसको प्लीज़ आप लिख लिया करो, ठीक है। अगर ये वो चीज़ नहीं पूछी जाएगी तो हो सकता है ये पूछ ली जाए आपसे एग्जाम में, ठीक है। चलो, मक्का कहाँ है? मक्का एक धार्मिक स्थल है मुस्लिम लोग का, आप सभी जानते हैं। मक्का मदीना कहाँ पे है? सऊदी अरब में है। मक्का में जन्म हुआ था प्रॉफिट ऑफ मोहम्मद साहब का, आपको ये भी पता होगा।
ठीक, चलो। पैगंबर हजरत मोहम्मद साहब का जन्म कब हुआ था? पैगंबर हजरत मोहम्मद का जन्म कब हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था 570 एडी में, ठीक है, 570 एडी में इनका जन्म हुआ था और इनकी मृत्यु कब हो गई? 632 एडी में, ठीक है। तो अगर आपको जन्म पता है कब जन्म हुआ था 570 में, मृत्यु कब हुई थी? 632 एडी में हुआ था, ठीक है। चलो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, संस्कार कितने हैं? नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है संस्कार कितने हैं? तो संस्कार कितने हैं? संस्कार हैं हमेशा 16 टाइप के। ये पहले भी क्वेश्चन पेपर वन में भी आ चुका है और पेपर टू में भी यही सेम क्वेश्चन आया है। संस्कार कितने होते हैं? संस्कार हमेशा 16 प्रकार के होते हैं, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन परमार वंश का शासक था? क्वेश्चन क्या पूछा गया है? क्वेश्चन पूछा गया है कि इनमें से कौन परमार वंश का शासक था। तो इसमें से कौन परमार वंश का था? मुंज था, गंगदेव था, उदयदेव नहीं था, उपेंद्र था। कौन था? उपेंद्र था, ठीक है। चलो 34 क्वेश्चन नंबर पे चलते हैं जल्दी से। मोहम्मद बिन कासिम द्वारा सिंध की विजय कब हुई? मैंने अभी पूरी कहानी आपको सुनाई। राजा दाहिर से सिंध छीन लिया था मोहम्मद बिन कासिम ने और राजा दाहिर की वहां पे मृत्यु हो जाती है। तो किस एडी में था? 712 एडी में था, ठीक है। किस एडी में था? 712 एडी में था। देखो दो ऑप्शंस होते हैं, एक तो भाई देखो वीडी महाजन साहब की किताब है इतिहास की, उसमें 711 लिखा हुआ है, 711 एडी लिखा है, ठीक है। लेकिन हरीश चंद्र वर्मा साहब की किताब में लिखा हुआ है, हरीश चंद्र वर्मा साहब की किताब में कितना लिखा है? 712 एडी लिखा हुआ है। तो ये जो हरीश चंद्र वर्मा साहब की किताब में लिखा है ना 712 एडी, वो ज्यादा सही है in comparison of VD Mahajan साहब की किताब। तो ये वाला ज्यादा सही है, इसमें 712 है तो यहाँ पे क्या होगा? 712 हो जाएगा, ठीक है। चलो वर्धन राजवंश का क्या क्वेश्चन है? प्रथम वर्धन राजवंश का प्रथम स्वतंत्र शासक कौन था? अगर आपसे पहला शासक पूछा जाए, स्वतंत्र नहीं, अगर यहाँ पे स्वतंत्र हटा दिया जाए, प्रथम शासक पूछा जाए, तब कौन होगा? कौन होगा जल्दी बताओ। पुष्पभूति होंगे, ठीक है। अगर पूछा है प्रथम स्वतंत्र शासक पूछा, क्या पूछा है? प्रथम स्वतंत्र शासक, तो स्वतंत्र कौन था? सभी जानते हैं प्रभाकर वर्धन स्वतंत्र शासक थे पहले, ठीक है। फिर प्रभाकर वर्धन के तीन बेसिकली लोग थे, उनके दो सन थे और एक डॉटर थी। कौन कौन थे? राज्यवर्धन थे, हर्षवर्धन थे और उनकी एक बेटी थी राजश्री थी, ठीक है। पढ़ा होगा सबने, पढ़ा है ना? चलो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपनी वीडियो को शेयर कीजिएगा, ठीक है। आपके जो भी दोस्त यार हैं उनको ये वीडियो शेयर कीजिएगा, एग्जाम नज़दीक आ रहा है तो आपको इसी प्रकार की वीडियोस की ज़रूरत है, ठीक है। चलो, शाहनामा का लेखक कौन है? एक किताब है शाहनामा, बहुत फेमस किताब है, ये लिखी गई है महमूद ऑफ गजनी के समय काल में। इस किताब लिखी किसने है? फिरदौसी ने लिखी। किसने लिखी है? फिरदौसी ने लिखी है। फिरदौसी को कहते हैं होमर ऑफ ईस्ट, पूर्व का होमर कहा जाता है। किसको पूर्व का होमर कहा गया है? फिरदौसी को कहा गया है। इस किताब में किंग्स के बारे में लिखा गया है, पर्शियन किंग्स के बारे में लिखा गया है। दो लोग के बारे में बहुत ज्यादा बताया गया है, एक राजा है सोहराब और एक राजा है रुस्तम। इन दोनों के बारे में इस किताब में बताया गया है, ठीक है। बहुत महत्वपूर्ण किताब है, फिर से क्वेश्चन आने वाला है, जल्दी से। शाहनामा का लेखक कौन है? तो फिरदौसी शाहनामा का लेखक है, इसको होमर कहा जाता है पूर्व का। इसमें पर्शियन किंगों की कहानी लिखी गई है, सोहराब और रुस्तम की। आगे बढ़े, चलो question number thirty seven. Question number कौन सा? क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, विवाह कितने प्रकार के होते हैं? ठीक है, विवाह कितने प्रकार के होते हैं भाई? तो विवाह हमेशा आठ प्रकार के होते हैं। असुर विवाह होता है, ब्रह्म विवाह होता है, गांधर्व विवाह होता है, इसको लव मैरिज कहते हैं, ठीक है। लास्ट के तीन विवाह जो सबसे खराब माने जाते हैं, पिशाच विवाह होता है, असुर विवाह होता है, राक्षस विवाह होता है। तो विवाह के कितने प्रकार होते हैं बच्चों? विवाह के हमेशा कितने प्रकार होते हैं? आठ प्रकार होते हैं, ठीक है। चलो, महमूद गजनी ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया? फिर से वही क्वेश्चन भाई, महमूद गजनी ने भारत पे सत्रह बार आक्रमण किया। हेनरी इलियट एक इतिहासकार हैं, वो बताते हैं कि इसने सत्रह बार आक्रमण किया और यही वाला जो इनका जो डाटा है वही माना जाता है बेसिकली, ठीक है। आश्रम व्यवस्था के अंदर कितने आश्रम आते हैं? तो आश्रम व्यवस्था के अंदर बच्चों कितने आश्रम आते हैं? चार आश्रम आते हैं, सभी को पता है भाई। कौन कौन से चार आश्रम होते हैं, आप नाम बता सकते हैं क्या? ब्रह्मचार होता है, गृहस्थ होता है, वंशप्रस्थ होता है और क्या होता है? संन्यास होता है, ठीक है। चार आश्रम होते हैं। अरे यार नाम तो पता है ना सबको, चलो लाइक कर देना। लास्ट क्वेश्चन बात करते हैं, धर्मशास्त्रों में भू राजस्व की दर क्या है? धर्मशास्त्रों में भू राजस्व की क्या दर है? तो धर्मशास्त्रों में भू राजस्व की दर है one by six. One by six को करोगे, एक बाई छह पार्ट करोगे तो मुझे लग रहा है sixteen point six six percent शायद आता होगा, ठीक है। Sixteen point six six percent to six कर दोगे तो सौ हो जाएगा, ठीक है। चलो यहाँ पे हमारा खत्म हो गया। कितने प्रकार के आश्रम होते हैं? चार प्रकार के होते हैं, हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है। नाम भी लिख दे रहा हूं यहाँ पे तुम लोग के लिए यार, ब्रह्मचार, ब्रह्मचार्य, गृहस्थ, ठीक है, वानप्रस्थ और लास्ट आश्रम होता है संन्यास, ठीक है। चलो, सबसे अच्छा आश्रम अगर आपसे पूछा जाए इसमें से सबसे अच्छा आश्रम कौन सा माना जाता है, तो भाई ऐसा आश्रम जिसमें शादी हुई हो। शादी किस आश्रम में होती है? गृहस्थ आश्रम में होती है, ठीक है। सबसे अच्छा आश्रम पूछा जाए तो गृहस्थ आश्रम। संस्कार कितने होते हैं? सोलह प्रकार के होते हैं, ठीक है। चलो सॉरी, हमारा चालीस क्वेश्चन यहाँ पे खत्म होता है। इसी तरीके से हम और भी कई सारी टेस्ट सीरीज लेकर आएंगे, BA 1st semester, BA third semester, ठीक है। आप ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, कमेंट कीजिए और लाइक कीजिए। मुझे बताइए आपको कैसा लगा ये वीडियो, ठीक है। ऐसा ही हम Previous Year Question और भी लेते आएंगे, ठीक है। और हम उन्हीं क्वेश्चंस को बताएंगे जो क्वेश्चन क्या होंगे एग्जाम में आएंगे पूरे के पूरे तौर से। अगर वो एग्जाम में ना आए तो आप मेरा नाम चेंज कर दीजिएगा। काफ़ी साल से पढ़ा रहा हूँ और जो क्वेश्चन मैं बताता हूँ वही क्वेश्चन हर बार सिर्फ क्या होता है, एग्जाम में आता है, ठीक है। चलो इसी के साथ आज की वीडियो खत्म करते हैं। Thank you so much जो भी लोग मैं सुना देख रहे हैं।